काम ऐसा करो कि पहचान बन जाए, हर कदम ऐसा चलो कि निशान बन जाए। ये ज़िंदगी तो सब काट लेते हैं, ज़िंदगी ऐसे जियो की मिसाल बन जाए। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 25 दिसंबर और स्टार्ट करते हैं आज के करंट अफेयर्स। उससे पहले दोस्तों यदि अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया, चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में करंट अफेयर्स की वीडियोस मिलती रहे। यदि इस वीडियो से आपको हेल्प मिलता हो, पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें मोटिवेट जरूर करें। इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर जरूर करें दोस्तों अपने सभी मित्रों के साथ जो भी आपके फ्रेंड्स तैयारी कर रहे हैं, ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। चलिए तो फिर फटाफट स्टार्ट करते हैं दोस्तों। एक एक क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण रहता है हर एग्जाम के लिए, आने वाले एग्जाम के लिए, इसलिए आप वीडियो, वीडियो को स्किप ना करते हुए लास्ट तक जरूर देखें। चलिए तो फिर पहला क्वेश्चन है हमारा, भारत में हर वर्ष राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों भारत में हर वर्ष राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है 24 दिसंबर को, ऑप्शन डी। ठीक है, तो आपको बता दें कि इसका विषय क्या था 2018 का। दोस्तों 2018 का राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस का विषय है उपभोक्ता शिकायतों का समय पर निपटान। उपभोक्ता शिकायतों का समय पर निपटान। दोस्तों इस दिन उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 में राष्ट्रपति की सहमति प्राप्त हुई थी, ठीक है, 1986 में। अब इसका उद्देश्य क्या है दोस्तों? उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम का उद्देश्य है उपभोक्ताओं को विभिन्न प्रकार के शोषण के खिलाफ अवेयर करना, जागरूक करना और प्रभावी सुरक्षा प्रदान करना। ठीक है, तो भारत में हर वर्ष राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? 24 दिसंबर को, ये याद रखिएगा। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन है, कौन साइकिल से दुनिया का चक्कर लगाने वाली सबसे तेज एशियाई बन गई हैं? दोस्तों साइकिल से दुनिया का चक्कर लगाने वाली सबसे तेज एशियाई बन गई हैं वेदांगी कुलकर्णी, यानी कि ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। देखिए दोस्तों ये भारतीय महिला है वेदांगी कुलकर्णी ने साइकिल से दुनिया का चक्कर लगाने वाली सबसे तेज एशियाई बन गई हैं। उन्होंने दोस्तों दुनिया भर में साइकिल चलाने के लिए योग्य होने के लिए आवश्यक उनतीस हज़ार किलोमीटर की दूरी पूरी की, ठीक है, ट्वेंटी नाइन, उनतीस हज़ार किलोमीटर है, याद रखिएगा। और उन्होंने दोस्तों चौदह देशों में से एक दिन में तीन सौ किलोमीटर तक की साइकिल चलाने में वन फिफ्टी नाइन यानी एक सौ उनसठ दिन लगाए हैं, ठीक, वन फिफ्टी नाइन डेज, याद रखिएगा। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको एक पॉइंट बता दूं कि ब्रिटिश एडवेंचरर जो हैं जेनी ग्राहम 2018 में इन्होंने 124 दिनों में दुनिया का चक्कर लगाने वाली सबसे तेज महिला है। तो यदि दुनिया की बात की जाए तो यहाँ पे याद रखिएगा, दुनिया में चक्कर लगाने वाली सबसे तेज जो महिला है ये है ब्रिटिश एडवेंचरर जेनी ग्राहम, ठीक है, जेनी ग्राहम, ये आप नाम याद रखिएगा। दो हज़ार अठारह में इन्होंने वन ट्वेंटी फोर डेज लगाए हैं। तो साइकिल से दुनिया का चक्कर लगाने वाली सबसे तेज एशियाई कौन बन गई? भारतीय महिला Vedangi Kulkarni, option A correct हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। उससे पहले दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक जरूर किया करें, हमें मोटिवेट किया करें, हौसला जरूर बढ़ाया करें। आज का टारगेट लाइक से बीस हज़ार का, तो फटाफट वीडियो लाइक करके अपना प्यार और सपोर्ट जरूर दिखाएं।
फिर अगला क्वेश्चन है, भारत ने तेईस दिसंबर दो अठारह को अपनी परमाणु सक्षम लंबी दूरी की किस मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? दोस्तों ये क्या अग्नि फोर का। देखिए दोस्तों, भारत ने तेईस दिसंबर दो अठारह को अपनी परमाणु सक्षम लंबी दूरी की अग्नि फोर का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। इसका स्ट्राइक रेंज क्या है दोस्तों? तो इसका स्ट्राइक रेंज है चार हज़ार किलोमीटर का, ठीक है, याद रखिएगा। इसके अलावा दोस्तों ये ओडिशा के तट के डॉक्टर अब्दुल कलाम द्वीप पर एकीकृत परीक्षण रेंज के जो है सतह से सतह मार करने वाली इस मिसाइल का परीक्षण किया गया है, ठीक है, अग्नि फोर, याद रखिएगा। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने भीड़ हिंसा विरोधी विधेयक दो अठारह पारित किया है? दोस्तों भीड़ हिंसा विरोधी विधेयक पारित किया है ये मणिपुर ने, ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। देखिए दोस्तों मणिपुर के सीएम है एन बीरेन सिंह ने, जो गृह विभाग का प्रभार भी संभालते हैं, इन्होंने राज्य विधानसभा में मणिपुर भीड़ हिंसा से संरक्षण विधेयक दो अठारह सदन में रखा है, ठीक है। अब ये विधेयक जो है पारित हो गया सर्वसम्मति से। उन्होंने दोस्तों इसके तहत पीड़ित को जो है मौत पर हिंसा में शामिल लोगों को सश्रम आजीवन कारावास की सजा सुनाई जा सकेगी, ठीक है। तो याद रखिएगा, मणिपुर की बात करें तो मैंने आपको सीएम बताया है एन बीरेन सिंह है, और गवर्नर की बात करें तो नजमा हेपतुल्ला है, राज्यपाल है नजमा हेपतुल्ला। मणिपुर की कैपिटल क्या है? इम्फाल है, ठीक है। तो किस राज्य ने भीड़ हिंसा विरोधी विधेयक दो अठारह पारित किया? मणिपुर। इसमें जो है पीड़ित को, पीड़ित की मौत पर जो हिंसा में शामिल लोगों के साथ सश्रम आजीवन कारावास की इसमें सजा सुनाई जाएगी। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। केंद्र सरकार की सहायता से भारत का पहला संगीत संग्रहालय का किस स्थान पर स्थापित किया जाएगा? ठीक है दोस्तों तमिलनाडु में, यानी कि इसका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। भारत का पहला संगीत संग्रहालय केंद्र सरकार की सहायता से मदद से तमिलनाडु के थिरुवायारू में स्थापित किया जाएगा। कहाँ पे? थिरुवयारू में। देखिए दोस्तों ये थिरुवयारू शहर है, ये त्यागराज का जन्म स्थान है, जो कि कर्नाटक संगीत की त्रिमूर्ति में से एक है, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखिएगा, केंद्र सरकार की सहायता से भारत का पहला संगीत संग्रहालय किस स्थान पर स्थापित किया जाएगा? तमिलनाडु के थिरुवयारू में। तमिलनाडु की कैपिटल क्या है? चेन्नई है। तमिलनाडु के वर्तमान में गवर्नर कौन है? बनवारी लाल पुरोहित है। और मुख्यमंत्री की बात करें तो के पलानीस्वामी वर्तमान में मुख्य, मुख्यमंत्री है, ठीक है, चीफ मिनिस्टर है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। आर्चरी एसोसिएशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? दोस्तों आर्चरी एसोसिएशन ऑफ इंडिया के चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया गया है ये बी वी पी राव को, यानी कि ऑप्शन डी, ठीक है। दोस्तों 22 दिसंबर को बी वी पी राव को आर्चरी एसोसिएशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष रूप में चुना गया है, ठीक है। इन्होंने दोस्तों उन्होंने जो आर्चरी एसोसिएशन ऑफ असम का भी प्रतिनिधित्व किया है। दोस्तों ये जो बी पी राव हैं ये असम कैडर के एक सेवानिवृत्त रिटायर्ड आई ऑफिसर हैं और इससे पहले वह आर्चरी एसोसिएशन ऑफ असम के उपाध्यक्ष रूप में भी कार्यरत थे, ठीक है। और उन्होंने दोस्तों तेलंगाना सरकार के सलाहकार के रूप में भी काम किया है, ठीक है। तो आर्चरी एसोसिएशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष रूप में कौन बन गए हैं? B P V Rao. अगला क्वेश्चन है, किस जगह को बुरुंडी की नई राजनीतिक राजधानी घोषित किया गया है?
तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गीतेगा। दोस्तों आपको बता दें कि बुरुंडी गवर्नमेंट ने 22 दिसंबर को छोटे केंद्रीय शहर गीतेगा को देश की नई राजनीतिक राजधानी घोषित किया है। तो अब नई राजनीतिक राजधानी हो गई है गीतेगा, तो ये आप याद रखिएगा, ठीक है। और इसकी बुरुंडी की पिछली राजधानी क्या थी? बुजुम्बुरा। और देश की आर्थिक केंद्र के रूप में भी कार्य। तो अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित पहलवानों में से किसने महाराष्ट्र केसरी खिताब जीता है? दोस्तों महाराष्ट्र केसरी खिताब जीत लिया है बाला रफीक शेख ने, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। पहलवान बाला रफीक शेख ने तेईस दिसंबर दो अठारह को महाराष्ट्र केसरी का खिताब जीता है। उन्होंने फाइनल राउंड में दोस्तों पुणे के अभिजीत काटके को हराया है और उन्हें एक चांदी का चांदी का गदा और एक लाख रुपए का नगद पुरस्कार से सम्मानित किया गया, ठीक है। दोस्तों ये जो महाराष्ट्र केसरी है ये भारतीय शैली की एक प्रतिष्ठित कुश्ती चैंपियनशिप है, इसकी स्थापना हुई थी 1961 में, ठीक है। तो भारतीय पहलवानों में से किसने महाराष्ट्र केसरी खिताब जीता है? ये जीता है बाला रफीक शेख। अगला क्वेश्चन है हमारा, तेईस दिसंबर दो अठारह को संयुक्त अरब अमीरात में फीफा क्लब विश्व कप दो अठारह किसने जीता है? तो जीता है दोस्तों रियल मैड्रिड ने, यानी का ऑप्शन है करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों रियल मैड्रिड ने तेईस दिसंबर को संयुक्त अरब अमीरात में यानी यूएई में फीफा क्लब विश्व कप दो अठारह जीता है। उन्होंने फाइनल मैच में अल ऐन को हराया है। इस जीत के साथ दोस्तों रियल मैड्रिड तीन लगातार क्लब विश्व कप या इंटर कॉन्टिनेंटल कप जीतने वाली पहला क्लब बन गया है। और दोस्तों यह चार क्लब विश्व कप जीतने वाला पहला क्लब भी बन गया है। इसने जो है 2014 में, 16 में, 17 में भी विश्व कप जीता था, ठीक है। तो संयुक्त अरब अमीरात में फीफा क्लब विश्व कप दो अठारह किसने जीता है? रियल मैड्रिड ने। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप द्वारा किसे कार्यकारी सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया है? तो रक्षा सचिव कार्यकारी सदस्य के रूप में दोस्तों नियुक्त किया गया है ये पैट्रिक सनाहन को, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। दोस्तों आपको बता दें कि अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने तेईस दिसंबर को पैट्रिक सनाहन को कार्यकारी रक्षा सचिव नियुक्त किया है, ठीक है। कार्यकारी रक्षा सचिव, यहाँ पे थोड़े टाइपिंग मिस्टेक हो गई है, रक्षा सचिव याद रखें, कार्यकारी रक्षा सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। वह एक जनवरी दो हज़ार उन्नीस से पद संभालेंगे, ठीक है। वह रक्षा सचिव जिम मैटिस की जगह लेंगे, ठीक है। जिम मैटिस इससे पहले थे, ठीक है, तो यहाँ पे याद रखिएगा। तो अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने किसको रक्षा सचिव के रूप में, कार्यकारी रक्षा सचिव के रूप में नियुक्त किया है? पैट्रिक सनाहन को, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अब देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का आंसर। मैंने क्वेश्चन पूछा था, विश्व में ब्रॉडबैंड इंटरनेट सेवाएं प्रदान करने के लिए किस देश ने अपना पहला संचार उपग्रह लॉन्च किया है? ये किया है चीन ने। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। सभी स्टूडेंट राइट आंसर दिया था क्योंकि आप लोग रेगुलर वीडियोस देखते हैं, ठीक है। अब देख लेते हैं आज का सवाल क्या है। आज का हमारा सवाल है, मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड दो अठारह खिताब विजेता कौन बना? तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड दो अठारह खिताब कौन जीता, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यदि आप हमारा कल का वीडियो देखेंगे तो आपको आंसर पता होगा, नहीं देखे होंगे तो प्लीज़ यहाँ पे जस्ट इंड स्क्रीन में प्ले होगा, आप जरूर देख लें। कल की करंट अफेयर्स वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती है। और दोस्तों आप डेली मॉर्निंग में पंद्रह मिनट का समय निकाल कर करंट अफेयर्स की वीडियो जरूर देख लिया करें, क्योंकि हर एग्जाम में आजकल करंट अफेयर्स का वेटेज बढ़ गया है। इसके अलावा दोस्तों, अब मैं आपको कुछ करंट अफेयर्स के पुराने क्वेश्चंस का रिवीजन करा देता हूं फटाफट, जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण रहेगा, इसलिए आप इसको आप बहुत ध्यान से सुनिएगा। देखिए, संघ लोक सेवा आयोग के नए अध्यक्ष यानी UPSC, union public service commission के नए चेयरमैन किसको बनाया गया है? अरविंद सक्सेना को बनाया गया है। ठीक है, वो 2020 तक रहेंगे इस पद पर, तो आप याद रखेंगे। इसके अलावा अगला क्वेश्चन है हमारा, किस प्रसिद्ध भारतीय व्यवसायियों में से किसे राष्ट्रीय कौशल विकास निगम का चेयरमैन नियुक्त किया गया है, यानी एनएसडीसी का चेयरमैन नियुक्त किया गया है? ए एम नाइक को नियुक्त किया गया है। ठीक है, कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय ने ए एम नाइक को राष्ट्रीय कौशल विकास निगम का अध्यक्ष नियुक्त किया है। इसके अलावा दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप याद रखिएगा, परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड का अध्यक्ष किसको बनाया गया है? तो परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड के अध्यक्ष रूप में बनाया गया है एन आर गुंटूर को। किसको? एन आर गुंटूर को भी हाल ही में बनाया गया है, तो आप याद रखिएगा ये भी क्वेश्चन। इसके अलावा दोस्तों भारत के नए मुख्य निर्वाचन आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सुनील अरोड़ा को बनाया गया। ठीक है, भारत के नए मुख्य निर्वाचन आयुक्त सुनील अरोड़ा को बनाया गया है। इससे पहले थे ओपी रावत, तो ओपी रावत के स्थान पर हम नए बन गए सुनील अरोड़ा, तो ये आप याद रखिएगा। ठीक है, और दोस्तों इसके अलावा आपको बता दें कि महिला क्रिकेटर में से आईसीसी महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में इसमें टी ट्वेंटी इलेवन कप्तान के रूप में किसे चुना गया है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हरमनप्रीत कौर। ठीक है, इनको जो है दोस्तों आईसीसी महिला विश्व टी ट्वेंटी इलेवन का कप्तान के रूप में चुना गया हरमनप्रीत कौर को। ठीक है, और जो दोस्तों महिलाओं का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ था ये किस देश ने जीता था? ऑस्ट्रेलिया ने जीता था। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया, और ये चौथी बार खिताब जीता था ऑस्ट्रेलिया। तो आप याद रखिएगा, ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और दोस्तों ये हमारा जो प्रयास है लास्ट में आपको करंट अफेयर्स के पुराने क्वेश्चन का रिवीजन करा देता हूँ। ये कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक दीजिएगा। यदि आपको पसंद आएगा तो इसको मैं रेगुलर रखूँगा, ठीक है, इसको कंटिन्यू करूँगा मैं। यदि नहीं आता तो वो भी बता दीजिएगा। यदि आपको ये लगता है कि मैं ऐसे आपको डेली ऐसी लास्ट में आपको कुछ पुराने क्वेश्चन आपको रिवाइज़ करा दूँ तो आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। ठीक है, चलिए तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।